गुड मॉर्निंग बच्चों। इससे पहले हम लोग ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस के अनुसार प्राथमिक क्रियाकलाप कर चुके थे और द्वितीय क्रियाकलाप का कुछ भाग किए हुए थे, जिसमें हम लोगों ने ये जाना था कि विनिर्माण उद्योग क्या है। पिछले जो वीडियो बना हुआ था उसमें ये बताया जा चुका था कि विनिर्माण उद्योग क्या है, उद्योगों का वर्गीकरण हम किस आधार पे करते हैं। जैसे बताया गया कि पूंजी के आधार पर उनका वर्गीकरण किया गया, स्वामित्व के आधार पर उनका वर्गीकरण किया गया और कच्चे माल के आधार पर वर्गीकरण किया। वो चार्ट आपको बनाया गया था, बताया गया था, एक बार उसको देख लीजिएगा आप। अगला है उद्योगों की स्थापना हेतु कौन-कौन सी आवश्यक दशाएं हैं, जिसको भी हम लोग कर चुके हैं, विस्तार पूर्वक कर चुके हैं। उद्योगों की स्थापना हेतु अर्थात उद्योगों को, किसी भी उद्योग को स्थापित करने के लिए या उसके स्थापना के लिए स्थान का चयन करने के लिए कौन-कौन सी आवश्यक दशाओं को ध्यान में रखा जाता है, कर चुके हैं हम लोग। उद्योगों की स्थापना हेतु आवश्यक दशाएं कहा जाता है। आपके सिलेबस में इस चैप्टर के अंतर्गत दो और टॉपिक हैं जो एग्जाम के लिए पूछे जाते हैं। पहला लौह इस्पात उद्योग, ये लौह इस्पात उद्योग, और दूसरा हो गया आपका सूती वस्त्र उद्योग। दोनों आपके सिलेबस के अनुसार इम्पोर्टेंट चैप्टर्स हैं, इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, जिसमें आज हम लोग देखेंगे लौह इस्पात उद्योग किसे कहा जाता है, इसकी स्थापना कहाँ की जाती है, क्यों की जाती है, इसका उत्पादन की क्या प्रक्रियाएं हैं, साथ ही साथ ये लौह इस्पात उद्योग का वितरण कहाँ कहाँ पाया जाता है। लौह इस्पात उद्योग, जैसे ये शब्द से ही स्पष्ट है, लौह प्लस इस्पात, यानी लोहे का ऐसा उद्योग जहाँ इस्पात का निर्माण किया जाता है। इस्पात ये शब्द, इस्पात का निर्माण कैसे होता है, तो जब लौह अयस्क, लौह अयस्क जब हम लोग भूमि से खनन के माध्यम से लोहे को कच्चे रूप में जब उसको हम लोग प्राप्त करते हैं, लौह जिसमें कई प्रकार की अशुद्धियां होती हैं, उसे हम लोग लौह अयस्क का नाम देते हैं। उस लौह अयस्क को आ, कार्बन में मिश्रित कर, कार्बन में मिश्रित कर चूना पत्थर को मिला करके इसे गर्म वात भट्टी में डाला जाता है, उसे पिघलाया जाता है और पिघलाने के बाद जब उसका ठंडा, पिघलाने के बाद जब उसे बाहर निकाल करके ठंडा किया जाता है तो वह कच्चे लोहे के नाम से जाना जाता है। और इसी कच्चे लोहे पर जब हम लोग मैग्नीज मिलाते हैं तब हम तब हमें इस्पात की प्राप्ति होती है। तो इस इस्पात से, इस्पात का उपयोग हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे हमारे किचन के किचन के सामग्री से लेकर के वायुयान के निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो आज के जीवन शैली में ये जो इस्पात है वो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है, इसलिए इसका अध्ययन करना आवश्यक है। अब हम लोग ये देखेंगे कि इस उद्योग की स्थापना कहाँ-कहाँ की जाती है। लौह इस्पात उद्योग जैसे ही पहले बताया जा चुका कि वैसे उद्योग जिनकी स्थापना हेतु वैसे उद्योग जिनकी स्थापना हेतु कुछ आवश्यक दशाएं होनी चाहिए, तो लौह इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए आ, उसका कच्चा माल आवश्यक है, चूना पत्थर आवश्यक है, मैग्नीज आवश्यक है। तो ये विशेषकर ध्यान में रखा जाता है कि लौह इस्पात उद्योग वैसे क्षेत्रों में स्थापित किया जाए जहां आसानी से कच्चे माल की प्राप्ति हो, साथ ही साथ उनको अगर किसी दूसरे जगह उसको अगर स्थापित किया जाता है तो उसके परिवहन में या तैयार माल को भेजने में हमें परिवहन लागत ज़्यादा पड़ता है, इसलिए हमें ऐसा ऐसे स्थान की चयन की जाती है जहां पर कम कीमत पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इसका उत्पादन संभव हो सके। दूसरी बात, पहला हो गया कैसे क्षेत्रों में इसका हम स्थापना करते हैं जहां पर हमें कच्चे माल की प्राप्ति हो, और दूसरा वैसे क्षेत्रों में इसकी स्थापना की जाती है जहां पर बाजार की उपलब्धता हो, ताकि कच्चे माल और तैयार माल को आसानी से निर्यात तैयार कच्चे माल को आयात कर सके और तैयार माल को निर्यात कर सके। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि वितरण कहाँ कहाँ पाया जाता है पूरे विश्व में। आपके सिलेबस के अनुसार दोनों आपका वितरण दिया हुआ है, एक विश्व स्तर पर इसका वितरण हम लोग देखेंगे और दूसरा भारत के अंतर्गत। तो विश्व स्तर पर आ, इसके वितरण के संदर्भ में हम लोग पहले एक बात ये जान लेंगे कि इसके उत्पादन में, इसके परिवहन में, इसके निर्यात में काफ़ी मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है। तो संभवतः यह अधिकतर वैसे क्षेत्रों में उत्पादित किया जा रहा है या निर्मित किया जा रहा है जहां पर पूंजी अधिक है। जैसे हम लोग देखेंगे North America, Europe, Great Britain, Asia और इंडिया। नॉर्थ अमेरिका का जो आप मैप के मैप में देख सकते हैं, नॉर्थ अमेरिका का ये उत्तर पूर्वी भाग जो अटलांटिक तट से सटा हुआ है, ये पूर्वी हाँ पूर्वी भाग जो है, इस पूर्वी भाग में लौह एस सॉरी लौह इस्पात उद्योग की स्थापना अधिक पाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कच्चे माल की प्राप्ति है, साथ ही साथ यहाँ पर इस क्षेत्र में चूँकि औद्योगिक क्षेत्र है इसलिए यहाँ पूंजी की मात्रा अधिक है। दूसरा उत्तरी अमेरिका का झील क्षेत्र जिसमें क्वींसलैंड है, शिकागो का क्षेत्र है, गैरी का क्षेत्र है, ईरी का क्षेत्र है, ये सारा क्षेत्र जो है वो आ, लौह इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए विश्व विख्यात है। इसके अलावा यूरोप का लगभग संपूर्ण यूरोप का संपूर्ण यूरोप जो है वो लौह इस्पात उद्योग के लिए प्रमुख माना जा, प्रमुख क्षेत्र माना गया है। यूरोप में Britain, Belgium, Germany, France, Luxembourg ये सब क्षेत्र जो है वो लौह इस्पात उद्योग के लिए प्रमुख हैं। वैसे ही ग्रेट ब्रिटेन का बर्मिंघम शेफील्ड क्षेत्र है। ग्रेट ब्रिटेन का जो बर्मिंघम और शेफील्ड क्षेत्र है वो इस उद्योग की स्थापना के लिए जाना जाता है, क्योंकि यह एक औद्योगिक क्षेत्र के रूप में भी विकसित है। एशिया में आप देख लीजिए, ये जापान का पोर्शन हो गया, सॉरी ये जापान का पोर्शन हो गया, चीन का पोर्शन हो गया, चीन का वुहान है, शंघाई है, यह क्षेत्र सबसे अधिक औद्योगिक क्षेत्र है जहाँ पर इस औद्योगिक क्षेत्र होने के कारण लौह इस्पात की स्थापना की जाती है। अंत में हम लोग देखेंगे भारत। भारत में आ, भी लौह इस्पात उद्योग की स्थापना शुरू हुई। यह 1907 से जमशेदपुर शहर से शुरू हुई। इसके अलावा दुर्गापुर है, कुल्टी है, भिलाई है, बोकारो है, सेलम है, विशाखापत्तनम है, भद्रावती है। इन सब क्षेत्रों में भी लौह इस्पात उद्योग की स्थापना की जाती है। लौह इस्पात उद्योग के संदर्भ में एक चीज़ और ये बताया जाए बताया जा सकता है कि लौह इस्पात उद्योग एक आधारभूत उद्योग है, क्योंकि इसके बिना हम लोग आ, समाज के विकास की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह एक आधारभूत उद्योग के रूप में जाना जाता है। इसलिए इसे ठीक है, thank you.